हेलो गाइस, कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आप लोग जैसे भी हो कमेंट करके ज़रूर बताइए आप लोग कैसे हैं। दोस्तों आज मैं मेडिसिन लेके आया हूँ RIFAGUT 550 MG, जिसका कॉम्पोजिशन है RIFAXIMIN टैबलेट, जिसकी जो 550 एम जी की है। <clears throat> तो दोस्तों आप लोग को वीडियो ये आप लोग को वीडियो के माध्यम से RIFAGUT 550 MG का यूज क्या है, साइड इफेक्ट क्या है और ये इसका विपरीत संकेत क्या है और किस समय दिया जाता है और क्यों दिया जाता है और कैसे पेशेंट को दिया जाता है, तो स्टेप बाय स्टेप आप लोगों के साथ मैं वीडियो को शेयर करने वाला हूँ। तो आप लोग बने वीडियो को वीडियो को स्किप नहीं कीजिए। दोस्तों अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बेल आइकन को दबाइए। दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो वीडियो का आनंद आनंद लीजिए, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। चलते हैं दोस्तों मेडिसिन का आय करते हैं। तो दोस्तों रिफागट, जिसका कॉम्पोजिशन है RIFAXIMIN. RIFAXIMIN की संरचना में निम्नलिखित लवण आते हैं, जैसे कि RIFAXIMIN का उपयोग ई कोली जैसे जीवाणु संक्रमण से होने वाले दस्त के इलाज के लिए किया जाता है। यह बैक्टीरिया के विकास को रोककर काम करता है। हालांकि अगर रोगी को बुखार या खूनी दस्त होता है तो यह काम नहीं करता है। RIFAXIMIN के कुछ दुष्प्रभाव भी है। इस दवा का उपयोग करने के बाद कई लोगों को भी किसी भी दुष्प्रभाव का अनुभव नहीं होता है। दुर्लभ दुष्प्रभाव का एक गंभीर आंतों की स्थिति हो सकती है। रिफागट के कुछ विपरीत संकेत है। कुछ विपरीत संकेत RIFAXIMIN के विपरीत संकेत कुछ इस प्रकार है। यदि आप किसी भी टीकाकरण से गुजर रहे हैं तो कृपया अपने डॉक्टर को सूचित करें, क्योंकि RIFAXIMIN टाइफाइड टीकाकरण जैसे लाइव लाइव जीवाणु टीकाकरण की प्रभावशीलता को कम कर कम कर सकता है। जीवाणविक संक्रमण क्या है? कुछ इस प्रकार भी क्वेश्चन उठते हैं। जीवाणविक संक्रमण क्या है? जीवाणविक संक्रमण क्या है? तो बैक्टीरिया एकल कोशिका सूक्ष्म जीव है जो मानव शरीर की कई प्रक्रियाओं के लिए आवश्यक है और उनमें से कुछ हानि पैदा करने के लिए जिम्मेदार है। एक जीवाणु संक्रमण हालत को संदर्भित करता है जब मानव शरीर के अंदर या अंदर के हानिकारक बैक्टीरिया का संचय होता है। तो जीवाणविक संक्रमण के साथ इन लक्षणों का उपचार कुछ इस प्रकार किया जा सकता है, जैसे कि बैक्टीरिया संक्रमण के लक्षण नाक या खांसी, सिर दर्द, बेचैनी चल रही है। बैक्टीरियल संक्रमण के संकेतों को वायरल संक्रमण जैसे से आसानी को भ्रमित किया जा सकता है। डॉक्टर विशेष लक्षणों की जांच कर अंतर अंतर कर सकते हैं। ऐसे रोग ऐसे रोगों के कारण जहां RIFAGUT 550 MG की टैबलेट का उपयोग किया जा सकता है। जीवाणविक संक्रमण के कारण क्या है? जी, जीवाणविक संक्रमण के कारण क्या है?
तो किसी को छींकने या खांसी या संभोग, दूषित भोजन या पानी, संक्रमित पालतू जानवर या पशुओं द्वारा बैक्टीरिया संक्रमण हो सकता है। RIFAGUT के RIFAGUT 550 MG के साथ इससे सबसे ख़राब खाने कुछ इस प्रकार आते हैं। जीवाणविक, जैसे दोस्तों RIFAGUT आप मेडिसिन यूज कर रहे हैं और मेडिसिन यूज करने के पश्चात अगर आप लोग इस मेडिसिन को यूज कर रहे हैं और अपने दैनिक जीवन में और अपने दैनिक दैनिक जीवन में कुछ इस प्रकार के खाना का जो है वंचित करे, बंद कर दे, ताकि इससे ज़्यादा बेटर होगी। तो जीवाणविक संक्रमण के लिए सबसे ज़्यादा खराब खाने के लिए क्या है, सो देखते हैं। इन खाद्य पदार्थों का सेवन नहीं किया जाना चाहिए यदि कोई बैक्टीरियल संक्रमण से पीड़ित है। यदि बैक्टीरियल संक्रमण से लोग ग्रसित हैं, अगर बैक्टीरियल संक्रमण का सामना कर रहे हैं तो इन चीज़ों से बचना उनको बहुत ही ज़रूरी होती है। जैसे कि अपरा अप्राप्तकृत और दूषित डेयरी उत्पादों और प्रोटीन खाद्य पदार्थ जैसे कच्चे मांस, टोफू, अंडे और मछली और और है कच्चे और गं, गंदे फल भी, मतलब पंद्रह प्रकार के वेजिटेबल अंकुरित जो होते हैं, बाजार से सलाद, रेफ्रिजरेटेड सालसा, अंकुल किए जा अंकुर किए जाए किए गए अनाज और मीसो उत्पादों, चाय, अनपच्यूड रस, हर्बल अनुपूरक। RIFAGUT के साथ उपयोग करने के साथ जरूरी हिफायतें भी कुछ है, इस प्रकार है। तो जीवाणविक संक्रमण को प्रबंधित करने के लिए क्या करना चाहिए? हाथ धोने की आदत को अक्सर विकसित किया जाना चाहिए। हाथ धोने की आदत को अक्सर विकसित किया जाना चाहिए दोस्तों। इससे संक्रमित लोग जितने संक्रमण होते हैं उस हाथ धोने के साथ साथ जो है ख़त्म हो वहीं पे हो जाते हैं। घरेलू सामान को साफ रखें, जो बहुत से लोगों को टेलीफोन, चाबी, दरवाज़ा, नल इत्यादि बहुत से प्रकार के जो होती है द्वारा जो अपने घरेलू में उपयोग किया जाता है, यूज किया जाता है, उसको हमें हर हमेशा सामान को, घरेलू सामान जो भी होते हैं उसको हर हमेशा साफ़ सुथरा रखना चाहिए। थर्ड है, खाने से पहले फल और सब्जियां अच्छी तरह से धोएं, अच्छी तरह से उसको हम फ्रेश कर दें। उसके बाद आगे हैं, टलर्स के लिए खिलौनों को साफ रखना बहुत ज़रूरी होती है, बहुत ही केयरफुली होती है दोस्तों। खाने से पहले साफ सब्जी को अच्छी तरह से धो लीजिए। टलर्स के लिए खिलौनों को साफ रखना बहुत ज़रूरी है। अगले नेक्स्ट है, ठीक से टीका लगाएं। टीका जो है लोग कितने लोग जो होते हैं गांव में टीका लगाने से ही हिचकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। टीका सही से लगवाएं। अपने कानों को साफ रखें, हर हमेशा अपने कान को भी साफ रखें और अपने कानों की सफाई के लिए कपास का श्वास, हेयर पिन या क्लिप का उपयोग न करें। कभी भी अपने कान की सफाई के लिए कपास, हेयर पिन या क्लिप किसी भी प्रकार की संबंधित यूज घर से यूज नहीं कीजिए। अपने से उंगली नहीं डालिए उसमें, क्योंकि उसमें जो होती है कभी भी अगर थोड़ा भी अगर मिस हो गया तो आपको बहुत ही परेशानी का सामना करना पड़ता है। नेक्स्ट है, जीवाणविक संक्रमण को प्रतिबंधित करने के लिए जिन इन चीज़ों से बचना चाहिए। कभी भी RIFAGUT 550 टैबलेट यूज करने के साथ यह बिल्कुल न करे, कभी भी न, बिल्कुल भूल से भी न करे। तो जीवाणविक संक्रमण को प्रबंधित करने के लिए जिन चीज़ों से बचना चाहिए वो ये है, दूषित या आसानी से खराब भोजन खाने से बचे। कभी भी दूषित चीज़ या खरा आसानी से खराब भोजन न खाएं, उससे बचे। बासी भोजन खाने से बचे, बासी भोजन का उपयोग बिल्कुल न करें। थर्ड है, भ्रूम धूम्रपान न करें और निष्क्रिय धूम्रपान न करें, कभी भी धूम्रपान न करें। तो दोस्तों इसका जो यूज करने का जो है सुबह शाम करना होता है, एक गुने दो टाइम सुबह शाम इसका यूज किया जा सकता है। तो दोस्तों इसका चलते कुछ एमआरपी भी देख लेते हैं। और एमआरपी क्या है, एम इसका एमआरपी है तीन सौ साठ रुपया। दोस्तों ये मेडिसिन बहुत कॉस्ट, थोड़ा कॉस्टली है। दोस्तों ये ऐसे मेडिसिन जो हर एक हर एक मेडिकल शॉप पे आपको मिल जाएगी, किसी भी मेडिकल शॉप पे मिल जाएगी। तो दोस्तों आज का वीडियो यही रहा। Thanks for watching my video, take care, bye bye. आप लोगों से मैं उम्मीद करता हूँ मेरा वीडियो अच्छा लगा। वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए।